कर बंद कर सकती है क्या जोड से बोलो कर सकती है क्या माताओ भाई और बेनो ये रिसोर्ट में रहने वाली सरकार है अपनी ही सरकार बचाने के लिए बार-बार MLA को उठा कर रिसोर्ट में ले जा रहा है अब जो अपनी ही सरकार नहीं बचा सकते है वो हमारी सिमाओं को बचा सकते हैं क्या बचा सकते हैं क्या भाइयों और बेहनों मैं आज कहने आया हूँ एक कॉंग्रेस पार्टी ने तुरुष्टी करण की राधनिती की इंतिहा कर दी है इतने सालों से देश अजादुवा तब से साड़ों पांच सो साल पहले अरोध्या में राम जन्मस्थान तोर दिया था बाबर ने मगर कॉंग्रेस पार्टी राम मंदिर के मुद्दे को लटका रही थी अटका रही थी बटका रही थी मोदी जी आये मोदी जी ने राम जन्ममुमी के मुद्दे को समाप्त किया वहाँ भूमे पुजन करकर मंदीर के नीव रखने का काम नरेंद्रम मोदी जी ने किया है और मैं आज कह कर जाता हूँ अजमेर वालो मैं आज कह कर जाता हूँ 22 जन्वरी को फिर से दिवाली मनाना मालू में क्या है मालू में 22 जन्वरी को मोदी जी अयोध्या में राम मंदीर में राम लल्ला की प्राण प्रतिष्टा करने वाले है माताओ भाई और बेनोग उस तिन पूरे राजस्तान ने दूसरी दिपावली मनानी है, मनाओगे क्या? जोर से बोलो मनाओगे? आप लोगों को अवध्या जाना है या निि जाना है? मैं आपको कहता हूँ हमने चुनाओ गोष्णा पत्र में वादा किया है कि राजस्तान के लोगों को राजस्तान सरकार बारी बारी सभी को अयोध्या ले जाने का काम करेगी आपको खर्चा ने भाई और बैनो ये तुरुष्टी करने वाली कॉंग्रेस पार्ट इपी त्रीपल तलाक को समाप्थ कर दिया मोदी जी में पाई पर बेन लगा दिया मोदी जी ने राम मंदीर की निव कर रखकर राम मंदीर को बनाने का काम पूरा कर दिया और मोदी जी ने धारा 370 हटा कर कस्मीर को हमेशा के लिए भारत का हिस्सा बना दे मुझे बताओ ये कस्मीर हमारा है या नहीं है धारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी और ये कॉंग्रेस पार्टी कई सालों तक धारा 370 को